नमस्कार, मैं वर्तिका राय और आप देख रहे हैं News4Nation. आज के चलन में है कि हम दो हमारे दो, लेकिन आज भी बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि हम दो हमारे दर्जनों। क्या है पूरी खबर, चलिए आज हम आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं वर्तिका राय और आप देख रहे हैं News4Nation. आज के चलन में है कि हम दो हमारे दो, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे घर हैं जहां हम दो हमारे दर्जनों की कहानी निकल के आ रही है। क्या है पूरी खबर, चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं। बारह पत्नियों से अड़सठ वर्षीय मूसा के एक सौ दो बच्चे हैं। बच्चों की उम्र दस साल से लेकर पचास साल के बीच है। सबसे कम उम्र की पत्नी पैंतीस साल की है। मूसा हसहाया कसेरा के एक सौ दो बच्चे हैं, पाँच सौ अठहत्तर पोते पोतियां हैं। इतने बच्चों होने के बाद उनका कहना है कि अब बहुत हो गया और वो अब अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। एक सौ दो बच्चे होने की वजह से मूसा को सभी के नाम तक याद नहीं रहते। जब पोते पोतियों के नामों की बात आती है तब भी वह उन्हें याद करने में मुश्किल का सामना करते हैं। बारह पत्नियों से अड़सठ वर्षीय मूसा के एक सौ दो बच्चे हुए हैं। बच्चों की उम्र दस साल से लेकर पचास साल के बीच है। सबसे कम उम्र की पत्नी की उम्र पैंतीस साल है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अब मूसा के साथ-साथ उनकी पत्नियां भी परिवार को और आगे नहीं बढ़ाना चाहती। युगांडा के बुटालेजा जिले के अपने गांव बुगीसा से बोलते हुए मूसा ने कहा, पहले यह एक मजाक था, लेकिन अब इसमें समस्याएं हैं। मेरे स्वास्थ्य में गिरावट आ रही है और इतने बड़े परिवार के लिए बमुश्किल दो एकड़ जमीन है। मेरी दो पत्नियों ने भी छोड़ दिया क्योंकि मैं खाना, शिक्षा, कपड़े जैसे बुनियादी चीज़ों का खर्च नहीं उठा सकता था। मूसा अब एक पर्यटक आकर्षण भी बन गए हैं। लोग उनसे और उनके विशाल परिवार के सदस्यों से मिलने आते हैं। परिवार के कई सदस्य अब मोटे तौर पर नालीदार लोहे से बने एक जीर्ण शीर्ण घर में रहते हैं, जबकि कई अन्य पास के लगभग दो दर्जन घास फूस की मिट्टी की झोपड़ियों में रहते हैं। मूसा ने अपनी पहली पत्नी से उन्नीस सौ बहत्तर में एक पारंपरिक समारोह में शादी की थी, जब वे दोनों सत्रह साल के थे और उनके पहले बच्चे सेंड्रा नववीर, नववीर का जन्म एक साल बाद हुआ था। उन्होंने कहा, चूंकि हम केवल दो भाई ही पैदा हुए थे, इसलिए मुझे मेरे रिश्तेदार और दोस्तों ने सलाह दी थी कि हम अपनी पारिवारिक विरासत का विस्तार करने के लिए कई पत्नियों से शादी करे ताकि कई बच्चे पैदा कर सके। मूसा ने यह भी कहा कि वह एक सफल पशु व्यापारी के रूप में अपनी स्थिति के कारण अपनी बेटियों की शादी करने के इच्छुक परिवार में लोकप्रिय हो गए हैं। उन्होंने कहा कि उनके पास नियमित रूप से कई परिवार अपनी बेटियों की शादी करने की पेशकश करते हैं, जिसमें से कुछ की उम्र तो 18 साल से भी कम होती है। तो बच्चों को भी पढ़ाना लिखाना, उनका पालन पोषण करना बेहद मुश्किल हो जाता है। वहीं इस मूसा के 102 बच्चे हैं, इन्हें तो और भी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। लेकिन इन्होंने कहा है कि अब बस, अब आगे की हमें परिवार को नहीं बढ़ाना है। तो आपको कैसा लगा मूसा की ये कहानी, कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और यूं ही बने रहे News4Nation के साथ।